हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अनु और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम बनाने वाले हैं मटर आलू की सब्ज़ी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने कुकर को गैस पे रखा, उसमें सरसों का तेल डाला है। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी तेल डाल सकते हैं। फिर इसमें डाला है तेज़पत्ता, थोड़ा सा हींग और जीरा। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। जीरा जब थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो इसमें मैं डालूँगी दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज। प्याज को भी हम थोड़ा सा चला लेंगे। ये देखिए प्याज थोड़ा सा भुन गया है, अब मैं इसमें डालूँगी, मैंने लहसुन को बारीक काट के रखा है, वो डाल दूँगी इसमें। आप चाहे तो लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, पर मैंने काट के डाला है, मुझे काट के ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए हमारा लहसुन और प्याज थोड़ा सा पक चुका है, मैं इसमें डालूँगी दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। आप टमाटर को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं और काट के भी डाल सकते हैं, टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। तो हमारा टमाटर भी थोड़ा सा भुन गया है, मैं इसमें डालूँगी अदरक और जीरा को मैंने पीस के रखा है। इससे इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसके बाद मैंने इसमें डाला है हल्दी, मिर्ची और धनिया धनिया पाउडर। और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, जितना आपको डालना है। फिर इन सबको हमें अच्छे से थोड़ी देर भुनना है। गैस को हाई पे ही रखेंगे हम इसको भुनने टाइम, इसको हमें थोड़ा सा भुनना है। देखिए थोड़ा सा भुन गया हमारा मसाला, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। मैं इसमें डाल दूँगी आलू और मटर। मैंने फ्रेश मटर का यूज़ किया है, आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। आलू और मटर डालने के बाद हम इसको मिलाएँगे थोड़ा अच्छे से, ताकि ये मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको थोड़ी देर चलाना है, उसके बाद इसको हम ढक के पकाएँगे थोड़ी देर के लिए। कुकर बंद नहीं करेंगे, बस ऐसे ढक देंगे ऊपर से। देखिए थोड़ी देर के बाद मैंने इसको खोल के देखा, मैंने बीच में भी एक बार चलाया था ढक्कन हटा के, आप भी चला लें। अब हम इसको गैस को हाई पे करके इसको थोड़ी देर तक भुनेंगे ताकि अच्छे से भुन जाए, मसालों का कच्चापन ना रहे। तो देखिए ये हमारी सब्ज़ी अच्छे से भुन चुकी है।
अब मैं डाल दूँगी इसमें एक गिलास पानी। मैं एक गिलास पानी डाली हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग इसमें ग्रेवी कम या ज़्यादा रख सकते हैं। मैंने इसमें डाला एक गिलास पानी, थोड़ा सा गरम मसाला। अब हम प्रेशर कुकर को बंद करके इसमें तीन सीटी लगाना है। हाई फ्लेम पे तीन सीटी। देखिए हमारी थर्ड सीटी आ गई। मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दूँगी और इसमें प्रेशर निकालने का वेट करेंगे। देखिए इसमें से प्रेशर निकल चुका है। हम अपनी सब्ज़ी को देख लेते हैं। सब्ज़ी बन के तैयार है। देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी तरह से बन चुकी है। आलू मटर सब अच्छे से पक गए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा हरा धनिया और इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच घी। इस सब्ज़ी में घी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इन सबको अच्छे से मिला लें और हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। अब मैं इसको सर्व कर लूँगी। आप इसको गरम गरम रोटी के साथ खाएँ या चावल के साथ खाएँ। मुझे तो ये चावल के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप इसको रोटी चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.